हेलो बच्चों, हम बात integration की कर रहे थे, जिसमें NCERT की एक्सरसाइज 7.4 के हमने 12 क्वेश्चंस डिस्कस किए थे, इसका मेथड भी हमने बताया था। तो उसी एक्सरसाइज को थोड़ा आगे प्रोसीड कर रहे हैं और आगे क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अब हम बात कर, करते हैं 13 क्वेश्चन की। 13 क्वेश्चन क्या कहता है? Integral of 1 upon under root x minus one into x minus two d x. सबसे पहला काम तो इसका होल स्क्वायर खोल दिया जाए, सॉरी इसके ब्रैकेट खोल दिए जाए। जब ब्रैकेट खोलोगे क्या आएगा? ये आएगा x square minus three x plus two. हमने बताया था अगर रूट के अंदर हो या रूट के बाहर हो, अगर ये a x square plus b x plus c है तो इसको परफेक्ट स्क्वायर में चेंज करना है, इसको पूर्ण वर्ग बनाना है। क्या तरीका इसका होता है, देखिए। सबसे पहला काम है कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है उसको वन कर दीजिए, हो गया, वो तो वन है ही है। इसमें जो एक्स का कोफिशिएंट है उसको आधा कर दीजिए, तो ये माइनस थ्री को आधा करेंगे तो माइनस थ्री बाई टू हो जाएगा। तो ये एक्चुअली में x minus three by two का होल स्क्वायर लिखा है। तो इसको खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा, माइनस का थ्री एक्स आएगा और प्लस का नाइन बाई फोर आएगा। चूंकि यहां पर प्लस का नाइन बाई फोर नहीं लिखा है तो उसको बैलेंस करने के लिए माइनस का नाइन बाई फोर करेंगे और प्लस का टू पहले से लिखा हुआ है। भाई परफेक्ट स्क्वायर में बदलने के लिए इसको जब खोलेंगे तो तीन स्टेप आएंगे ना, a square plus b square plus two a b. तो ए स्क्वायर दिया है, टू ए बी दिया है, लेकिन प्लस का बी स्क्वायर नहीं दिया है ना, तो उसको बैलेंस करना पड़ेगा क्योंकि अल्टीमेटली ये यही होना चाहिए ना। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो one upon under root x minus three by two का होल स्क्वायर, और जब यहाँ फोर एलसीएम लोगे तो फोर टू जा एट, माइनस नाइन प्लस एट यानी माइनस का वन बाई फोर, तो माइनस का वन बाई टू का होल स्क्वायर। तो अगर ध्यान से फॉर्मूला देखें तो ये one upon under root x square minus a square का इंटीग्रल है, जो बताया गया था log x plus under root x square minus a square. तो लगा दीजिए, चूंकि x की जगह ए एक्स प्लस बी हम लिख सकते हैं, ये हम जानते हैं, मेथड हमारे पास है, तो इसको लिखेंगे हम log x का मतलब x minus three by two plus under root x minus three by two का whole square minus a square minus one by four plus c. हाँ, इसको हम कैलकुलेट कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं। जरा देखिए ध्यान से, कैलकुलेशन में आएगा क्या, लॉग देखो यहां पर आप टू एलसीएम लेंगे तो आएगा टू एक्स माइनस थ्री, मैं केवल इसकी बात कर रहा हूं, two x minus three by two plus, जरा रूट के अंदर देखते हैं, रूट के अंदर इसको खोलने की कोशिश करिए तो आएगा x square plus nine by four minus three x minus one by four, तो ये हो जाएगा आपका एट बाई फोर यानी टू हो जाएगा, रूट के अंदर वही आना है आपका जो ये लिखा हुआ है, अल्टीमेटली यही आएगा। तो ये आ जाएगा आपका प्लस सी, ये आएगा लॉग, ये two x minus three by two plus under root, ये आएगा x square minus three x minus plus का टू प्लस सी। एलसीएम लेना चाहो ले लो, ना लेना चाहो ना लो, यही आपका आंसर है। ठीक है, तो this is question number thirteen. <clears throat> लगभग नाइन्टी परसेंट ये यही क्वेश्चन होंगे। ऊपर वन है, ध्यान रखिएगा, ऊपर कोई भी एक्स का फंक्शन नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्टीन क्वेश्चन। पहले इस वीडियो को रोक करके जरा फोर्टीन अपने आप लगाइए, फिर देखिए कि फोर्टीन आपको आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि इंटीग्रल का मतलब प्रैक्टिस, मैथ का मतलब ही प्रैक्टिस होता है, लेकिन इंटीग्रल में सबसे खतरनाक चीज है उसको इंटीग्रेबल करना। ठीक है, फोर्टीन क्वेश्चन देखिए। फोर्टीन क्वेश्चन कहता है I is equal to integral one upon under root, यह है आपका eight minus three x plus three x minus x square. Perfect square में बदलने का सबसे पहला तरीका यह बताया गया कि आप इसमें से एक्स स्क्वायर के गुणांक को वन कर दीजिए। अब वन करने के लिए आपको साफ-साफ दिख रहा है यहां से माइनस कॉमन लेना पड़ेगा, लेकिन ये माइनस रूट के बाहर नहीं जा सकता, तो ये बन जाएगा आपका x square minus three x minus का एट। अभी इस माइनस को छेड़िए नहीं, ये रूट के अंदर ऐसे लिखा रहने दीजिए, ये बा-, अपनी जगह जब इसका समय आएगा तब ये अपना काम करेगा, अब ये चुपचाप बैठा रहेगा। हमने क्या बताया, x का कोफिशिएंट माइनस थ्री, इसको आधा करो तो माइनस थ्री बाई टू, तो ये x minus three by two का होल स्क्वायर लिखा है। इसमें जब खोलेंगे तो एक्स्ट्रा आएगा प्लस का नाइन बाई फोर, तो माइनस का नाइन बाई फोर करो और माइनस का एट। अब इसको जरा कैलकुलेट करेंगे, ये bracket close, one by under root minus x minus three by two का होल स्क्वायर माइनस, ये कितना आएगा, चार बटे बत्तीस और बत्तीस और नौ इकतालीस, माइनस का इकतालीस बटे चार। अब ये माइनस अंदर जाएगा तो इसको प्लस कर देगा और ये माइनस हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका आएगा I is equal to integral <clears throat> वन ये डी एक्स लिखा हुआ है जिसके रेस्पेक्ट में आप इंटीग्रेट कर रहे हो, अंडर रूट ये जो इकतालीस बटे चार है चूंकि इसको ए स्क्वायर के फॉर्मेट में लिखना पड़ेगा तो ये हो जाएगा root forty one by two का whole square minus x minus three by two का होल स्क्वायर। अगर ध्यान से ये देखें तो आपका root a square minus x square formula है, ए ये है और एक्स ये है, क्या होता है साइन इनवर्स एक्स अपान ए, तो ये लिखा हुआ है साइन इनवर्स एक्स बोले तो x minus three by two, a बोले तो root forty one by two plus c, two LCM ले लो तो आएगा साइन इनवर्स, ऊपर आएगा टू एक्स माइनस थ्री, नीचे आएगा रूट फोर्टी वन, टू कट जाएगा प्लस सी। एक्स की जगह अब आपने कहा साहब इसको टी क्यों नहीं माना, देखो एक्स की जगह अगर ए एक्स प्लस बी है तो कहीं कहीं छूट हमारे लिए है कि हम वन अपान ए बाहर करके डायरेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं, ठीक है। ये फोर्टीन्थ क्वेश्चन है। फिफ्टींथ देखिए, फिफ्टींथ क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ है आपका, है तो वैसे ही क्वेश्चन, थोड़ा सा चूंकि ए बी है तो इसलिए टफ दिख रहा है। One upon under root x minus a into x minus b. सबसे पहला काम तो रूट <clears throat> के अंदर ब्रैकेट खोला जाए, तो जब ब्रैकेट खोलोगे तो आएगा x square minus a plus b x plus a b. जरा सावधान, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन है, कुछ नहीं करना है। एक्स का कोफिशिएंट ए प्लस बी है, इसको आधा करिए, ए सॉरी माइनस का ए प्लस बी है, इसको आधा करिए तो a plus b by two हो जाएगा। तो एक्चुअली में क्या लिखा हुआ है, ये लिखा है अंडर रूट, ये लिखा है x minus a plus b by two का होल स्क्वायर माइनस, देखो जब इसको हम खोलेंगे तो एक लफड़ा है, a plus b whole square by four आएगा ये, तो हम इसको माइनस करना पड़ेगा, a plus b by two का होल स्क्वायर माइनस करना पड़ेगा और प्लस का ए बी ऑलरेडी है। अब इसको कैलकुलेट करना पड़ेगा पहले, ये क्या लिखा हुआ है देखो ध्यान से, वन अपान अंडर रूट, इसको तो ऐसे लिख दो x minus a plus b by two का होल स्क्वायर माइनस, देखो मैं डायरेक्ट कर रहा हूं, मैं माइनस कॉमन लेता हूं, माइनस कॉमन लेकर के ये माइनस आ जाएगा और यहां एलसीएम ले लो फोर, इसको खोल दो तो ये आएगा a square plus b square plus two a b minus four a b whole upon two, whole upon four not two. देखिए अपान माइनस कॉमन लिया तो ये पॉजिटिव हो गया, ये निगेटिव हो गया, या अपान में फोर है तो प्लस का फोर ए बी आएगा और ए प्लस बी का होल स्क्वायर खोल दिया। ये लिखा है a square plus b square minus two a b लिखा हुआ है, यानी ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। तो ये हो जाएगा आपका Integral one upon under root, ये लिखा है x minus a plus b by two का whole square minus a minus b by two का होल स्क्वायर। अगर ध्यान से इस फार्मूले को देखें तो root x square minus a square का फार्मूला है। Root x square minus a square क्या होता है, लॉग एक्स, ये हो जाएगा लॉग एक्स, एक्स बोले तो ये पूरा x minus a plus b by two plus under root x square minus a square, यानी x minus a plus b by two का whole square minus a minus b by two का होल स्क्वायर प्लस सी। इसको खोलेंगे तो अल्टीमेटली वही आएगा जो रूट के अंदर लिखा है पहले से, ये वाली चीज। तो यही लिख दो या यही छोड़ दो, ये ना छोड़ो, लिख दो log x minus a plus b by two plus under root x square minus a x minus b x plus a b plus c, यानी ये अल्टीमेटली यही आने वाला है जो पहले से दिया होता है, ठीक है। और चाहे तो x minus x minus b लिखा रहने दो, तो ये इंटीग्रल है। It is question number 15। समझ में आ रहा होगा, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, परफेक्ट स्क्वायर बनाना है और जो फॉर्मेट आएगा, शर्त यह है कि ऊपर वन होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। ऊपर कोई भी x का फंक्शन ना हो, ऊपर का अगर x का फंक्शन हो जाएगा तो फिर थोड़ा सा रुकना पड़ेगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। आगे के क्वेश्चंस ऐसे हैं शायद। हाँ, सिक्सटीन क्वेश्चन में ही पटक दिया इन्होंने। Sixteen, I is equal to integral four x plus one, थोड़ा दिमाग लगाइएगा, four x plus one upon under root two x square plus x minus three, two x square plus x minus three d x. देखिए दिक्कत क्या है, दिक्कत यह है कि समझ में नहीं आ रहा है, अब वो तो एक अलग बात दिक्कत है। देखिए दिक्कत यह है कि वन अपान अगर लिखा होता तब तो मेरे पास मेथड था, यहां भी x का फंक्शन है, तो यह है कि इसको हम t मान लें तो इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए, होना ही चाहिए। उसको प्रेजेंट करने के लिए कुछ हमको करना पड़ेगा। देखो अभी हम मेथड बता देंगे, ये डायरेक्ट हो रहा है। अगर मैं इसको t मानता हूं अंडर रूट वाली चीज को, तो इसका differentiation four x plus one होगा जो कि ऊपर ऑलरेडी प्रेजेंट है, इसलिए आप डायरेक्ट इसको t मान सकते हैं। Let two x square plus x plus three is equal to t. देखो ये रूट के अंदर लिखा हो चाहे ना लिखा हो, दोनों ही केसेस में मेथड सेम रहेंगे। तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा four x plus one d x is equal to d t. ऊपर देखिए पूरी चीज लिखी हुई है। सो यहां रखेंगे आई बराबर तो आएगा d t upon under root t, ये टी ऊपर जाएगा तो टी की power minus half d t. इसका इंटीग्रल हमको आता है t to power minus half plus one upon minus half plus one plus c. ये रूट टी लिखा है, ये वन बाई टू लिखा है, तो वन बाई टू का टू ऊपर जाएगा, root t plus c, t का मान रख दो टू अंडर रूट टी की वैल्यू क्या है two x square plus x minus three plus c. इस प्रकार से ये होगा। मतलब ऊपर अगर x का फंक्शन है तो हम नीचे वाली चीज को t मान करके उसका डिफ्रेंसिएशन खोजते हैं। अब खोजने के लिए हमको दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है। <clears throat> ये हो गया। This is question 16, this was question 16. Now question 17. I is equal to integral x plus 2 upon under root x square minus 1. जरा ध्यान से देखिए, अगर ऊपर x का फंक्शन ना होता, ना होता, ना होता तो हमारे पास 1 upon under root x square minus a square का फार्मूला होता। ऊपर x है तो उसको हटाने के लिए अगर मैं नीचे वाली चीज को t मान लेता तो इसका डिफ्रेंसिएशन टू एक्स होता है जो कि यहां है, लेकिन एक 2 गड़बड़ कर रहा है। तो हम करेंगे क्या इसमें, हम करेंगे क्या, इसको अलग कर देंगे, इसको इसके साथ अलग कर देंगे dx और प्लस का 2 अलग कर देंगे, क्योंकि इसका अलग से फार्मूला हो जाएगा और इसका फार्मूला अलग। इसको t मान लो, let x square minus one is equal to t, तो इसका आएगा two x d x is equal to d t. मेरे पास ऊपर x डी एक्स है, इसको नहीं छेड़ रहे हम, x डी एक्स है तो x डी एक्स की वैल्यू आ जाएगी डी टी बाई टू, रख दो यहां उठा करके। So I is equal to, देखो ये तो हो जाएगा d t by two upon under root t plus ये टू बाहर कर दो, ये आपका one upon root x square minus a square का फॉर्मूला होता है। क्या होता है, log x plus under root x square minus a square plus c. अब ये रूट टी ऊपर जाएगा तो टी की पावर माइनस हाफ हो जाएगा, तो इसका इंटीग्रल क्या होगा, टी की power minus half plus one upon minus half plus one, और ये हाफ पहले से बाहर लिखा हुआ है, और plus two log x plus under root x square minus one plus c. ये जो हाफ आएगा इसको कैंसिल कर देगा, ये रूट टी लिखा हुआ है तो ये हो जाएगा root t plus log x plus under root x square minus one plus c, और टी का मान रख दो under root x square minus one plus log x plus under root x square minus one plus c. बस मेथड आपको आना चाहिए, रेस्ट तो कैलकुलेशन यहाँ पर है, ठीक है। इसी क्वेश्चन नंबर 17। अब जरा देखिए, जैसा आपने कहा ना कि मान लिया आप इसको टी माने और डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट ना हो तो कुछ डिफ्रेंसिएशन लाने के लिए तफ कुछ करना पड़ेगा, जरा समझिएगा। अब मैं आपको मेथड बताने जा रहा हूं, सावधान देखिए।
अगर ऊपर मैं मेथड बताने जा रहा हूं, अगर ऊपर कोई x का फंक्शन ऐसा है और नीचे लिखा है a x square plus b x plus c, ये चाहे रूट के बाहर हो चाहे रूट के अंदर हो, दोनों के लिए सेम चीज है। हम चाहते क्या हैं, हम चाहते हैं कि इस चीज को t माने तो इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। ठीक है, जरा ध्यान से देखिए, अगर इसको t मानेंगे तो इसका डिफरेंशिएशन टू ए एक्स आएगा, ऊपर टू ए एक्स नहीं है। फिर समझिएगा, अगर मैं इसको t मानता हूं, अगर मैं a x square plus b x को t मानता हूं तो इसका differentiation two a x plus b आएगा, डी एक्स बराबर डी टी। तो मुझे ऊपर टू ए एक्स चाहिए, यानी कि x के साथ जो कोफिशिएंट p है वो p ना होकर के टू ए होना चाहिए। क्या करें, हम यहां से p कॉमन ले लें और टू ए से मल्टीप्लाई कर दें, तो टू ए से डिवाइड भी करना पड़ेगा, और प्लस का b चाहिए तो प्लस का b कर दें, माइनस का b कर दें, तो इतना हमको अमेंडमेंट करना पड़ेगा। तो एक तो तरीका ये है कि अमेंडमेंट कर लीजिए, चलिए अच्छी बात है, नहीं कर पा रहे हैं तो देखिए तरीका क्या होता है। जो पी एक्स प्लस क्यू है ना, उसको आप क्या चाहते हैं, ये आप चाहते हैं कि d by d x of a x square plus b x plus c लिखा हो, यही तो आप चाहते हैं कि मैं d by d x of a x square plus b x plus c कर दूं तो ये आ जाए, यही चाहते हैं ना। इसके लिए आपको कुछ मल्टीप्लाई वगैरह करना पड़ेगा, तो वो मल्टीप्लाई आपने ए कर दिया और कुछ प्लस माइनस करना पड़ेगा, वो प्लस आपने बी कर दिया। मतलब न्यूमरेटर की जगह आप क्या लिखेंगे, a into differentiation of denominator जो रूट के अंदर है, रूट के अंदर नहीं है तब भी मेथड ही लगाएंगे, और प्लस एक कांस्टेंट बी कर देंगे। क्यों, क्या समझ में आया? आपने जो यहां से p कॉमन लिया था ना, टू ए से मल्टीप्लाई डिवाइड किया था, जो जो मल्टीप्लाई डिवाइड बाहर किया है इसको टू एक्स बनाने के लिए इसको, तो वो ए है, और जो प्लस बी माइनस बी किया है वो ये है। अब ए बी की वैल्यू निकालने के बाद में आप यहां पर डिनोमिनेटर रख देंगे दोनों तरफ, चूंकि ठीक है, और बाद में इसको इंटीग्रेट कर देंगे, तो ये बिल्कुल डिटो वही चीज आ जाएगी। इसका डिफरेंशिएशन यहां प्रेजेंट होगा और यहां से एक्स गायब हो चुका होगा, जिसका कि मेथड हमको मालूम है। ठीक है, जरा क्वेश्चन पे आइए। ये न्यूमरेटर की जगह करना पड़ता है हमको इंटीग्रेबल करने के लिए। जैसे क्वेश्चन नंबर है eighteenth, I is equal to integral of five x minus two upon, अब रूट के अंदर नहीं है, हो भी सकता नहीं हो सकता, कोई दिक्कत नहीं, one plus two x plus three x square, one plus two x plus three x square d x. अब देखिए ध्यान से, हमने क्या कहा, ये रूट के अंदर हो तब भी वही मेथड, ना हो तब भी वही मेथड। देखो हमने कहा इसको टी मानना चाहते हैं, इसको टी मानेंगे तो इसका डिफरेंशिएशन आएगा सिक्स एक्स प्लस टू, और यहां सिक्स एक्स नहीं है, यहां फाइव एक्स है, अब आप कहेंगे ठीक है सिक्स एक्स लाने के लिए एक एक्स प्लस कर दो, अरे भाई प्लस करोगे तो माइनस करना पड़ेगा, तो माइनस वाले को कहाँ एडजस्ट करोगे? आपको सिक्स से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो फाइव कॉमन लेना पड़ेगा, सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सिक्स से डिवाइड करना पड़ेगा। तो ये लफड़ा करने से बेहतर है हम क्या करते हैं, हम चाहते हैं कि जब d बाई डी एक्स किसका करें, डिनोमिनेटर का, three x square plus two x plus one का d बाई डी एक्स करें तो हमको क्या मिल जाए, हमको मिल जाए फाइव एक्स प्लस टू। उसके लिए कुछ मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे वो ए है, और कुछ प्लस माइनस करेंगे वो बी है। यानी हमने फाइव एक्स माइनस टू को क्या लिख दिया, a into d by d x of denominator plus b, ये कर दिया हमने, ठीक है। अब ए बी की वैल्यू निकाली जाए, five x minus two is equal to, अभी केवल इसकी हम बात कर रहे हैं, ये हमने गायब कर दिया यहां से, ए इसको खोलेंगे तो आएगा six x plus two plus b, equation one. हमको ए बी की वैल्यू यही रखनी पड़ेगी। अब हम दोनों तरफ कोफिशिएंट इक्वेट करेंगे, गुणांकों की तुलना करते हैं। Equating the coefficients, equating the coefficients. देखो यहां x के साथ सिक्स ए आएगा, यहां पर आएगा फाइव, तो a की वैल्यू क्या हो गई फाइव बाई सिक्स। हम क्या कह रहे थे, यहां से फाइव कॉमन लो, फिर सिक्स से मल्टीप्लाई करो, सिक्स से डिवाइड करो, तो आपने फाइव कॉमन लिया है बाहर और सिक्स से डिवाइड किया है, वही आपका फाइव बाई सिक्स आ रहा है, ठीक है। और कांस्टेंट क्या आ रहा है, टू ए प्लस बी, और यहां पर क्या है माइनस टू। ए का मान निकाल चुके हैं, तो two into five by six plus b is equal to minus two, तो बी की वैल्यू आएगी माइनस टू, और ये फाइव बाई थ्री माइनस जाएगा फाइव बाई थ्री, तो तीन दूनी छः पाँच ग्यारह minus eleven by three, A B निकल आया। अब इस ए बी की वैल्यू उठाओ, इक्वेशन नंबर वन में रखो और इंटीग्रेट कर दो। जरा ध्यान रखिए, वन वन में आपने केवल न्यूमरेटर लिखा है, डिनोमिनेटर गायब कर दिया आपने, ठीक है। Putting a and b, a and b in equation one and integrating, integrating. देखो जरा ध्यान से, ये नोट कर लिया है आपने, इसको रब कर दे। चलिए वन है क्या, वन है आपका फाइव एक्स माइनस टू, और इधर क्या है ए, ए क्या है निकला है five by six in bracket six x plus two, और बी है माइनस एलेवन बाई थ्री। ध्यान से देखें, ये चीजें नहीं लिखी हुई है, आपने डिनोमिनेटर गायब कर दिया है ना, तो यहां डिनोमिनेटर बढ़ा दीजिए, इसको सीधा करके लिख दीजिएगा three x square plus two x plus one, यहां भी लिख दीजिएगा three x square plus two x plus one, यहां भी लिख दीजिएगा three x square plus two x plus one, और दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दीजिए।
d x. तो एक्चुअली में आपको करना क्या है, यानी अब आपका इंटीग्रेबल हो गया। देखिए ये आपको इंटीग्रेट करना था, जिसका कि नाम आपने लिखा है आई, यह है फाइव बाई सिक्स, इसका नाम दे दिया हमने आई वन, ये एक integration हो गया, ठीक है। और माइनस इलेवन बाई थ्री बाहर कर दिया, इसका नाम दे दिया हमने आई टू, अलग अलग इंटीग्रेट कर देंगे और बाद में आई वन आई टू निकाल के यहीं पर रखना है आपको। अब देखो आई वन कैसे निकालेंगे, I one is equal to क्या है, integral six x plus two upon three x square plus two x plus one d x. क्या करेंगे, इसको टी मानो, इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट है सिक्स एक्स प्लस टू। अब आप कहेंगे प्रेजेंट ना हो तो, अरे होगा भाई, हमने ऑलरेडी वही मेथड अडॉप्ट किया है, तो इसको टी मान लीजिए। Let three x square plus two x plus one is equal to t, तो आएगा six x plus two d x बराबर डी टी। जरा देखिए ऊपर वाली चीज डी टी पूरी हो गई। सो आई वन की वैल्यू क्या हो गई, I one is equal to ऊपर हो गया डी टी, नीचे हो गया टी, और ये लॉग टी होता है, लॉग टी, टी का मान रख दो, log three x square plus two x plus one, ये आई वन निकल आया, ये आई वन निकल आया। अब हम आई टू की बात करते हैं, आई वन नोट कर लीजिए। <clears throat> अब आई टू की बात करते हैं, तो जब आई टू की हम बात करेंगे, आई टू मैंने इलेवन बाई थ्री बाहर कर दिया है, one upon three x square plus two x plus one, ये इंटीग्रल पहले आप कर चुके हैं, जिसमें हमने कहा था इसको आप परफेक्ट स्क्वायर बना दो। क्या तरीका था, इसके कोफिशिएंट को वन कर दो, थ्री कॉमन ले लो, तो आएगा x square plus two upon three x plus one upon three. फिर क्या करेंगे, इसके बाद x का कोफिशिएंट क्या है टू बाई थ्री, इसको आधा कर दो वन बाई थ्री, तो ये वन बाई थ्री का होल स्क्वायर लिखा है, यानी ये लिखा है x plus one by three का होल स्क्वायर। इसको खोलेंगे तो प्लस का वन बाई नाइन आएगा, उसको बैलेंस कर दो माइनस वन बाई नाइन और plus one by three d x. ये मेथड हम बता चुके हैं पहले से। X plus one by three का होल स्क्वायर नाइन एलसीएम हो जाएगा, तो आएगा, अब जरा देखिए हम माइनस माइनस प्लस में कंफ्यूज मत होइएगा, नाइन एलसीएम हो जाएगा तो माइनस का थ्री और नहीं सॉरी माइनस का वन प्लस का थ्री, तो प्लस का टू आएगा, two by nine, two by nine, यानी इसको हम रूट टू बाई थ्री का होल स्क्वायर ले सकते हैं। अब जरा फॉर्मूला देखिए, x square plus a square, one upon a tan inverse x upon a, यानी कि ये हो जाएगा वन अपान ए बोले तो रूट टू अपान थ्री tan inverse x बोले तो x plus one upon three upon a बोले तो root T two upon three. यहाँ एलसीएम ले लीजिए तो ये थ्री थ्री कर जाएगा, ये आएगा one by root two tan inverse, ये आएगा three x plus one upon root two. अब ये I one I to उठा के क्वेश्चन नंबर टू में पुट कर दो। बोले अरे दादा इतना बड़ा क्वेश्चन, भाई मेथड है, मेथड तो अडॉप्ट करना ही पड़ेगा। Putting I one and I two in equation two, चूंकि हमको आई निकालना था, I is equal to five by six, I one क्या निकला है, I one निकला है log three x square plus two x plus one और माइनस एलेवन बाई थ्री, और आई टू क्या निकला है one by root two tan inverse three x plus one upon root two plus c. तो इस प्रकार से हम, ये छोटा सा मेथड है, ये मेथड है, इसलिए मेथड भी याद रखना चाहिए। अब आप कहेंगे साहब ठीक है, हम यहाँ से फाइव कॉमन ले लें, सिक्स से मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स से डिवाइड करते हैं, कुछ प्लस करते हैं, कुछ माइनस करते हैं, तो तब भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जब बहुत ज़्यादा टेक्निक हो, बहुत ज़्यादा प्लस माइनस हो, तो ये मेथड अडॉप्ट कर दीजिए, ठीक है, तो साइन की गलतियां होने के चांसेस कम हो जाते हैं। आप क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को पहले अपने आप लगाइए। मेथड सेम है, केवल रूट के अंदर वो है, तो हमने कहा था रूट के अंदर भी मेथड सेम अडॉप्ट होगा, अलग से कोई मेथड नहीं लगेगा। देखिए nineteen question, I is equal to integral of six x plus seven upon under root के अंदर ही है, अच्छा ब्रैकेट हम खोल ही दे रहे हैं डायरेक्ट, तो आएगा x square minus nine x plus twenty, direct लिख रहा हूं, x square minus nine x plus twenty. देखिए हमने क्या कहा, आप अपना दिमाग डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं इसको t मान लेता तो टू एक्स माइनस नाइन चाहिए, तो इसको टू एक्स माइनस नाइन बना दो तो अच्छी बात है। यहां से थ्री कॉमन ले लो, प्लस नाइन कर दो, माइनस नाइन कर दो, ये भी कर सकते हैं आप। तो मैं डायरेक्ट कर रहा हूं। देखिए हमने यहां से, मुझे टू एक्स चाहिए, मैंने यहां से थ्री कॉमन लिया, तो थ्री कॉमन लिया तो क्या हो गया टू एक्स। देखिए आपको टफ लगेगा इसलिए मेथड ही अडॉप्ट किए दे रहे हैं। हमने क्या कहा, हम चाहते हैं इस रूट के अंदर जो लिखा है इसको डिफ्रेंशिएट करें, मतलब रूट के अंदर वाली चीज को डिफ्रेंशिएट करें, x square minus nine x plus twenty, और डिफ्रेंशिएट करने के बाद जो आवे वो न्यूमरेटर में लिखा हो, लेकिन उसके लिए हमको कुछ मल्टीप्लाई या डिवाइड करना पड़ेगा और कुछ प्लस माइनस करना पड़ेगा। तो ये हमको, हमने न्यूमरेटर लिखा है केवल, डिनोमिनेटर अभी नहीं लिखा हुआ है। तो ये आ जाएगा six x plus seven is equal to a, ये आएगा two x minus nine plus b, value यहीं रखी जाएगी। क्वेश्चन नंबर वन।
अब कोफिशिएंट इक्वेट कर दो, इक्वेटिंग द कोफिशिएंट्स, तो यहाँ x साथ टू ए है, यहाँ पर सिक्स है, a की वैल्यू थ्री आ गई। अभी हम थ्री कॉमन ले रहे थे, देखिए वही तो थ्री है ही है। और जो कांस्टेंट है वो है माइनस का नाइन ए प्लस बी और यहाँ है सेवन। ए की वैल्यू थ्री है तो माइनस का आएगा सत्ताईस प्लस बी बराबर सेवन, तो बी की वैल्यू आएगी सेवन प्लस सत्ताईस, थर्टी फोर। बी कितना आ गया, थर्टी फोर। अब ये इस ए बी की वैल्यू उठाइए, रखिए। अब ये इस ए बी को उठाओ, इक्वेशन नंबर वन में रखो और इंटीग्रेट कर दो, ठीक है। तो लिखेंगे putting A and B in equation number one and integrating. अब हम डायरेक्ट लिख रहे हैं जरा, आई रब कर दिया। ए की वैल्यू कितनी आई थी, थ्री आई थी, तो मैंने यहाँ थ्री लिख दिया, और बी की वैल्यू कितनी आएगी, थर्टी फोर, यहाँ मैंने थर्टी फोर लिख दिया, ठीक। और डिनोमिनेटर यहाँ नहीं था, बढ़ा दिया, x square minus nine x plus twenty, इसको इंटीग्रेट करना था हमको, इज इक्वल टू, यहां भी डिनोमिनेटर बढ़ा दिया, under root x square minus nine x plus twenty, और यहां भी बढ़ा दिया under root x square minus nine x plus twenty, इसको भी इंटीग्रेट कर दिया। ये इक्वेशन नंबर वन गायब हो गया। अब हमको ये निकालना था, इसका नाम आई था, ये थ्री, इसका नाम I one कर दिया, ये थर्टी फोर, इसका नाम आई टू कर दिया। अब I one I to निकाल के हमको इंटीग्रेट करना है, ठीक है। जरा देखो I one लेते हैं हम, I one is equal to, हमने थ्री चूंकि बाहर लिख दिया है तो थ्री को हम टच नहीं करेंगे। I one लिखा तो क्या आया, integral of two x minus nine upon under root x square minus nine x plus twenty d x. साफ साफ देखिए, अगर मैं डिनोमिनेटर को के रूट के अंदर वाली चीज को टी मानता हूं तो इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट होगा और होगा ही, क्योंकि हमने इसीलिए तामझाम बनाया है, ठीक है। तो यहां पर हमने लेट क्या किया, x square minus nine x plus twenty को हमने टी लेट कर लिया, तो आ गया two x minus nine d x is equal to d t. तो साफ साफ दिख रहा है कि ये पूरी चीज ऊपर जो लिखी है ये डी टी लिखी है। सो I one की वैल्यू क्या आ गई, I one की वैल्यू आ गई ऊपर डी टी, नीचे अंडर रूट टी। इस अंडर रूट टी को ऊपर ले गए तो माइनस में हाफ हो गया, और एक्स पावर एन का फॉर्मूला होता है x power n plus one upon n plus one, तो ये क्या हो जाएगा, टी की power minus half plus one upon minus half plus one. अब आप कहेंगे सी क्यों नहीं प्लस किया, वो डायरेक्ट लिख देंगे हम, तो ये हाफ आएगा नीचे तो ऊपर टू हो जाएगा और अंडर रूट टी, टी आएगा x square minus nine x plus twenty. ये I one निकल के आया। अब आई टू पे आते हैं। आई टू आपका ये है, देखिए I two is equal to क्या है, integral of one upon under root x square minus nine x plus twenty. इसको बताया जा चुका है कि इसका बनाएंगे परफेक्ट स्क्वायर। तो इसके लिए हमने क्या बताया था, जो x का गुणांक है, जो कोफिशिएंट है माइनस का नाइन, उसको आधा कर दीजिए। तो ये लिखा है x minus nine by two का होल स्क्वायर, ठीक। तो इसको खोलेंगे तो प्लस का एट्टी वन अपान फोर आएगा, तो माइनस का एट्टी वन अपान फोर करेंगे और प्लस का ट्वेंटी है ये पहले से dx। देखिए integral one upon under root, तो ये आ जाएगा x minus nine upon two का होल स्क्वायर, ये ट्वेंटी फोर जा एट्टी, तो माइनस का वन बाई फोर आएगा, one minus one by two का whole square. One upon root x square minus a square, integral आपको आता है log x plus root x square minus a square, लग दीजिए उठा करके, तो ये आएगा log x बोले तो x minus nine by two plus under root x minus nine by two का whole square minus one by four. अभी सी नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम जब वैल्यू रखेंगे तब करेंगे। तो ये जब हम खोलेंगे लॉग, तो ये तो लिखा ही हुआ है नाइन बाई टू, ये एक्चुअली यही आएगा जो रूट के अंदर लिखा है, x square minus nine x plus twenty. तो putting so by equation two रख दो। इक्वेशन टू में आई बराबर क्या था, थ्री आई वन था plus thirty four I two था, तो three I one, I one निकाल चुके हैं आप, तो आएगा six under root x square minus nine x plus twenty और प्लस थर्टी फोर, और I one हो जाएगा log x minus nine by two plus under root x square minus nine x plus twenty, और यहाँ पर प्लस सी कर दीजिए। तो ये आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन है। मेथड समझ में आ रहा होगा, इसलिए कुछ क्वेश्चन हम आपको डायरेक्ट कहेंगे करने के लिए और कुछ में हम मेथड अडॉप्ट नहीं करेंगे, डायरेक्ट उसमें अमेंडमेंट करेंगे। जो प्लस माइनस करना होगा वो हम डायरेक्ट कर लेंगे। जब बहुत टेक्निकल चीज हो तब मजबूरी आपकी आ जाती है। जरा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए, I is equal to integral of x plus two upon under root four x minus x square.
देखो कुछ दिमाग लगाते हैं, अगर मैं इसको t मान लेता हूं तो इसका डिफ्रेंसिएशन आएगा four minus two x, minus का टू कॉमन लेंगे एक्स माइनस टू, यानी अगर मेरे पास x माइनस टू ऊपर हो जाए, माइनस टू तो कांस्टेंट है चला जाएगा उधर, अगर x माइनस टू हो जाए ऊपर तो हम इसको t मान सकते हैं। तो x तो है ही यहाँ पर, माइनस टू कर दें और प्लस टू कर दें, कोई दिक्कत। अब देखिए x माइनस टू को हमने इसके साथ अलग कर दिया, four x minus x square, क्योंकि मेरी रिक्वायरमेंट x माइनस टू की थी, ठीक है, और प्लस का फोर अलग कर दिया, four x minus x square, और अलग अलग इसको इंटीग्रेट कर दिया। ये कर सकते हैं आप। अब मैं इसको t मान रहा हूं। अब आप कहेंगे साहब अगर माइनस का कर दो कोई दिक्कत नहीं है, माइनस बाहर आ जाएगा, इसको t मान लो। Let four x minus x square is equal to t, I one I two करके कर सकते हैं, अलग अलग एक साथ कर सकते हैं। तो इसका डिफ्रेंसिएशन क्या आएगा, four minus two x d x is equal to d t. मुझे यहां पर x माइनस टू चाहिए तो हमने माइनस टू काम ले लिया, x minus two d x is equal to d t. तो जहां पर x minus two d x है वहां पर minus d t by two हो जाएगा। इसका काम तमाम हो गया, इसको डायरेक्ट कर देंगे। So I is equal to, देखिए ऊपर तो हो गया minus d t by two upon under root t plus four integral one upon, जरा इसको देखिए, इसको बनाइए परफेक्ट स्क्वायर। सबसे पहला काम एक्स स्क्वायर के गुणांक को वन करिए, माइनस कॉमन ले लिया तो आएगा x square minus four x, तो ये एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। तो इसको खोल, खोलेंगे तो प्लस का फोर आएगा, तो हम उसको बैलेंस करेंगे, माइनस का फोर करेंगे। अब इस माइनस को अंदर ले जाते हैं तो ये तो माइनस वन बाई टू अलग हो गया और ये टी की power minus half d t हो गया, plus four integral one upon, ये फोर पॉजिटिव हो जाएगा, two square minus x minus two का होल स्क्वायर। जरा ध्यान से देखिए, समझ में आ रहा होगा, कोई टेक्निकल चीज नहीं है, मेथड एक। Minus one by two x to power n, t की power minus half plus one upon minus half plus one और प्लस ये है आपका a square minus x square sine inverse x upon a, तो ये हो जाएगा sine inverse x minus two upon two और प्लस सी। अब इसको थोड़ा कैलकुलेट कर लो, ये आपका हाफ आएगा तो ये हाफ कट जाएगा, माइनस आएगा, रूट टी आएगा, टी का मान आएगा four minus four x minus x square और plus sine inverse x minus two by two plus c. ये क्वेश्चन होगा। तो this was question number twenty. Twenty one देखिए, 21 कह रहा है I is equal to integral x plus two upon under root x square plus two x plus three, under root x square plus two x plus three. जरा ध्यान से देखिए, अगर इसको टी मानते हो तो टू एक्स प्लस टू आएगा, टू एक्स प्लस टू में टू कॉमन ले लोगे तो एक्स प्लस वन आएगा, ऊपर एक्स प्लस वन चाहिए। तो ऐसा करते हैं इस टू को प्लस वन प्लस वन कर दें, कोई दिक्कत भाई? जब इसको टी मानोगे तो टू एक्स प्लस टू आएगा, टू कॉमन ले लो। तो ऐसा करते हैं कि एक्स प्लस वन के नीचे इसको अलग कर दो। अब आप कहेंगे अगर टू से हम मल्टीप्लाई कर दें तब भी चलेगा, टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू एक्स प्लस टू आएगा तो फिर फोर आएगा वहां पर, फोर को फिर आपको चेंज करना पड़ेगा ना, इसलिए हमने ऐसा किया। X square plus two x plus three अलग कर दो और प्लस का वन अलग कर दो, x square plus two x plus three d x. इसको टी मानेंगे, इसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट है। बोले कहाँ प्रेजेंट है, टू एक्स प्लस टू आ रहा है, अरे टू कॉमन ले लो। तो let x square plus two x plus three को टी मान लिया इस वाले केस में, तो ये आएगा two x plus two d x is equal to d t, two common ले लो, तो जहां पर x plus one d x है वहां पर आएगा डी टी बाई टू, रख दो यहां पर। So I is equal to ऊपर हो गया डी टी बाई टू, नीचे हो गया अंडर रूट टी प्लस, यहां पे आते हैं जरा, यहां पर अगर x का कोफिशिएंट टू है उसको आधा करो वन आएगा, ये आपका x प्लस वन का होल स्क्वायर लिखा है, under root x plus one का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, इसमें एक्स्ट्रा प्लस वन आएगा, तो प्लस वन में जब माइनस वन करोगे तो यहाँ ऑलरेडी प्लस का थ्री है तो यहाँ प्लस का टू बचेगा dx। अब ये फॉर्मूला आप ऊपर ले जाओ रूट टी, तो ये आएगा टी की power minus half plus one upon minus half plus one, और ये हाफ पहले से यहाँ लिखा हुआ है। और यहाँ पे आइए one upon root x square plus a square, a square बोले तो ये रूट टू का स्क्वायर लिखा हुआ है, तो ये क्या आएगा, ये आएगा log x plus under root x square plus a square plus c. बस उसको कैलकुलेट कर लो, आंसर आएगा, हाफ से हाफ कट जाएगा, रूट टी आएगा, तो ये हो जाएगा आपका अंडर रूट का टी आएगा, और ये आएगा आपका log x plus one plus under root x square plus two x plus three, अब टी का मान रख दो, आंसर आ गया plus c. This is question number twenty one. Twenty two, twenty three अपने आप करिए, ट्वेंटी टू देख लीजिए, अच्छा आप अपने आप करिए बता रहे हैं, हैं? दो क्वेश्चन बताने में दिक्कत आ रही है।
ट्वेंटी टू देखिए, ट्वेंटी टू कह रहा है I is equal to integral of x plus three upon, नीचे लिखा है एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस का फाइव और ऊपर लिखा है एक्स प्लस थ्री। थोड़ा दिमाग लगाइए, देखो अब मैं यहां पर वो ए नहीं मानूंगा, दिमाग ही लगाऊंगा। इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा two x minus two, two common लेंगे तो एक्स माइनस वन, यानी आपको एक्स माइनस वन ऊपर चाहिए। एक्स लिखा हुआ है, आप माइनस वन अपने आप बढ़ा दो, तो माइनस वन करेंगे तो प्लस वन भी करना पड़ेगा, बस काम खत्म। एक्स माइनस वन चाहिए, इसको अलग कर दिया और ये ऐसे लिखा रहने दिया, और यहां पर एक्स्ट्रा कितना आएगा फोर, तो प्लस का फोर अलग कर दिया। अब अगर इसको t मान लें तो इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट है, मान लेते हैं। आप चाहो तो इसको I one कर दो, इसको आई टू कर दो, अलग अलग इंटीग्रेट करके वैल्यू रख दो या एक साथ कर दो। अगर x square minus two x minus five को t माना तो इसका आएगा two x minus two d x is equal to d t, two common ले लिया, x minus one d x is equal to d t, तो जब x माइनस वन करेंगे तो ये टू हटके यहाँ पर यहाँ चला जाएगा, रख दो। So I is equal to integrate, ऊपर क्या हो गया d t by two upon t और प्लस फोर इंटीग्रल। यहां देखिए ये x माइनस वन का होल स्क्वायर है तो इसको लिख दो x माइनस वन का होल स्क्वायर, तो जब खोलेंगे तो प्लस का वन आएगा, तो माइनस का वन करना पड़ेगा तो माइनस का सिक्स हो जाएगा। ये डायरेक्ट कर दिया हमने इसको, तो ये तो वन बाई टू ये लॉग टी हो गया मॉड, और प्लस ये वन अपान ये रूट सिक्स का स्क्वायर है, x square minus a square, क्या आएगा वन बाई टू ए, ये रूट सिक्स का स्क्वायर है, ध्यान रखिएगा मैंने रूट सिक्स का स्क्वायर लिख दिया इसको, तो वन बाई टू ए, तो टू ए बोले तो root six log x minus a, यानी x minus one plus root six minus root six upon x minus one plus root six plus c. बस कैलकुलेट कर दो, टी का मान दो, टू टू ज़ारा फोर, तो आएगा one by two log t की वैल्यू क्या है, टी की वैल्यू है एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस का फाइव माइनस का फाइव और plus two by root six log x minus one minus root six upon x minus one plus root six plus c. थोड़ा राइटिंग गड़बड़ है, हम बोलते भी जा रहे हैं, इसको पहचान लीजिएगा, बोले हाँ बहुत पहचान लेंगे। ये ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन नंबर है, समझ में आ गया होगा। ट्वेंटी थर्ड देखिए, अब आप कहेंगे आप बताते जा रहे हो, मुस्कुरा तो रहे नहीं हो, मुस्कुरा नहीं रहे जानबूझ करके। क्वेश्चन है मुस्कुराएंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, क्योंकि दस पंद्रह दस पाँच मिनट मुस्कुराने में खर्च हो जाएंगे, ठीक है। ट्वेंटी थर्ड देखिए, ट्वेंटी थर्ड क्या कह रहा है, I is equal to integral five x plus three upon under root x square plus four x plus ten. देखो अगर इसको टी मानेंगे तो टू एक्स प्लस फोर आएगा, या टू कॉमन लोगे एक्स प्लस टू आएगा, तो ऊपर एक्स चाहिए आपको। तो दो तरीके हैं, या तो फाइव कॉमन ले लो, या जो हमने A D by D S किया है वो वाला मेथड लगा दो, इसको अपने आप करो सेल्फ, ठीक है। बोले सेल्फ करना तो नोट काहे किया था, नोट इसलिए किया था जिससे सेल्फ बता सकें कि आपको खुद करना है। अब ट्वेंटी फोर्थ देखिए, twenty fourth question number, I is equal to integral of one upon, बोले सबसे सस्ता वाला बता रहे हैं, x square plus two x plus two, ऊपर वन है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, परफेक्ट स्क्वायर प्लस का टू है, तो इसको लिखेंगे एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, इसको खोलेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा प्लस टू एक्स आएगा प्लस वन आएगा। अब प्लस वन यहां से ले लो और यहां प्लस वन बचेगा, वन बोले तो वन स्क्वायर, तो ये आपका tan inverse one upon a tan inverse x upon x plus one upon one, यही आंसर हो गया। इसका कोई पार्ट सही है, शायद ऑप्शन है कोई। ट्वेंटी फिफ्थ देखिए, I is equal to integral one upon under root nine x minus x square, under root nine x minus x square d x, इसमें भी ऊपर वन है तो इसमें भी यही काम करेंगे। रूट में क्या करते हैं, माइनस कॉमन ले लेंगे, ये बचेगा x square minus nine x. फिर क्या तरीका था, एक्स का जो कोफिशिएंट है माइनस का नाइन है, उसको आधा करो, माइनस का नाइन बाई टू, तो ये x minus nine by two का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, और उसको खोलेंगे तो प्लस का आएगा eighty one upon four minus eighty one upon four करेंगे। अभी होल स्क्वायर खोलोगे अपने आप, हम डायरेक्ट कर रहे हैं। अब माइनस को अंदर ऑपरेट कर दूं तो आएगा अंडर रूट, ये एट्टी वन अपान फोर हो जाएगा नाइन बाई टू का whole square minus x minus nine by two का whole square, one upon a square minus x square root के अंदर sine inverse x upon a, यानी ये यहाँ लिखे दे रहे हैं, ये लिखा है साइन इनवर्स एक्स बोले तो x minus nine upon two upon a बोले तो nine upon two, two LCM ले लीजिएगा, तो ये इधर आ जाएगा sine inverse two x minus nine upon nine plus c. ये भी कोई ऑप्शन है उसमें देखना कौन सा अल्टरनेट ऑप्शन सही है। तो ये क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव है सिक्स साइज के हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज ना नेक्स्ट वीडियो। Thank you.